हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bls international की, जिसने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स काफ़ी पॉजिटिव पेश किए थे और उम्मीद यही है कि स्टॉक जो है अभी थोड़ा सा भले ही कंसोलिडेट जरूर कर रहा है, लेकिन रिकवरी जो है बहुत ही जल्दी दिखाएगा और 200 प्लस जाता हुआ हमें देखने को मिल जाएगा। 2022 की अगर मैं बात करूं तो कंपनी दो बार जो है वन इज टू वन का बोनस जो है 2022 के अंदर ऑलरेडी दे भी चुकी है और ऐसे में लास्ट क्लोजिंग के हिसाब से क्या कुछ अपडेट जो है bls international के देखने को मिल जाते हैं और क्या कुछ टेक्निकल चार्ट कहता है, कहां तक कंसोलिडेट और कहां तक गिरावट के चांसेस अभी भी बने हुए हैं, इसके बारे में डिस्कस हम इस वीडियो में करेंगे। और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। लास्ट क्लोजिंग की अगर बात करें bls international की तो ऑलमोस्ट जो है ढाई परसेंट के आसपास की गिरावट रही है। One seventy six point five zero, एक सौ छिहत्तर रुपये पचास पैसे पे स्टॉक ने अपनी क्लोजिंग दी। यहाँ पे देखिए बाइंग देखने को मिली थी, उसके बाद सेलिंग देखने को मिली, फिर थोड़ी सी बाइंग आई और स्टॉक में कंटिन्यूसली फिर हमें कल के दिन सेलिंग देखने को मिली, जिसकी वजह से स्टॉक ऑलमोस्ट ढाई परसेंट के आसपास तक की गिरावट के साथ जो है अपनी क्लोजिंग देते हुए नजर आया। बीच में हमें अच्छी खासी तेजी जरूर देखने को मिली थी। अगर आप इसका बीते पाँच दिन का चार्ट देखेंगे तो यहीं पे स्टॉक देखिए ऑलमोस्ट एक सौ नब्बे रुपये के आसपास चला गया था और वहाँ पे जो है क्वार्टर थ्री के नंबर्स पेश किए थे और कंटिन्यूसली फिर थोड़ी सी करेक्शन का सामना जो है bls international के इन्वेस्टर्स को करना पड़ रहा है। बात अगर एक महीने की मैं बात करूँ तो एक महीने में देखिए अच्छी अच्छी हाइक्स आई है, यहाँ पे बाइंग देखने को मिली, फिर ये प्रॉफिट बुकिंग, ये बाइक यहाँ पे अच्छा खासा हुआ, उसके बाद से अब स्टॉक कंसोलिडेशन में ही देखने को मिल जाता है। ओवरऑल एक महीने के जो रिटर्न्स हैं वो तीन परसेंट के आसपास तक के पॉजिटिव जरूर देखने को मिल जाते हैं। छः महीने में देखिए ये जो है यहाँ पे वन इज टू वन का बोनस मिला था और जो ऑलमोस्ट जो शेयर्स क्रेडिट हुए थे वो दिसंबर में क्रेडिट हुए थे। तो यहाँ से स्टॉक ने रिकवरी दिखाई है, फिर भी छः महीने के जो रिटर्न्स हैं बावन परसेंट के आसपास तक के रिटर्न्स जो हैं अभी तक bls international ने छः महीने के अंदर इन्वेस्टर्स को बना के दिया। और अगर एक साल की मैं बात करूं तो यहाँ पे देखिए एक साल के अंदर स्टॉक ने ऑलमोस्ट दो सौ परसेंट के रिटर्न्स हैं, बहुत ही कमाल के हैं और दो बार वन इज टू वन का बोनस दो हज़ार बाईस में ये कंपनी ऑलरेडी इन्वेस्टर्स को दे चुकी है। कंपनी काफ़ी कमाल की है, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। क्वार्टर टू क्वार्टर थ्री के जो नंबर्स आए थे वो भी काफ़ी अच्छे अब की बार के हमें देखने को मिल चुके हैं इस कंपनी के। और वहीं अगर आप इसके मैक्सिमम रिटर्न्स को देखेंगे तो यहाँ पे मैक्सिमम रिटर्न्स ऑलमोस्ट सात सौ परसेंट के आसपास तक के निकल कर आ रहे हैं। यहाँ पे देखिए दो हज़ार बाईस ये जो अब का जो साल बीता है इसको देख के अगर कोविड के टाइम तक की मैं बात करूँ तो यहाँ तक गिरावट रही थी, ये यहाँ पे एक अपसाइड मूवमेंट था, फिर डाउनफॉल जरा, और कोविड के बाद से जो लगातार तेजी देखने को मिली उस बीच में ऑलमोस्ट सात सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न्स जो हैं अभी भी bls international में हमें बरकरार देखने को मिल जाते हैं। कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है, लॉन्ग टर्म होल्ड की जा सकती है।
लास्ट क्लोजिंग का अगर मैं वॉल्यूम देखूँ तो ऑलमोस्ट जो है आप देखिए 60 लाख के आसपास का वॉल्यूम रहा है bls international में, जो कि काफ़ी शानदार वॉल्यूम हमें लास्ट क्लोजिंग सेशन में देखने को मिल जाता है। और अगर भी अभी मैं बाइंग और सेलिंग ऑर्डर्स की बात करूँ आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स में तो 9,528 शेयर सेलिंग में है और 3,488 शेयर जो है बाइंग क्वांटिटी में देखने को मिल जाते हैं। तो यानी कि सेलिंग जो प्रेशर है वो अभी भी आफ्टर मार्केट ऑर्डर में लगा हुआ है। तो यानी कि कल के दिन में अच्छी खासी बिकवाली जो है मैं कह सकता हूँ कि bls international में हमें देखने को मिली। हालांकि अगर इसका टेक्निकल चार्ट देखें हम इस कंपनी का तो इसका जो अभी आरएसआई लेवल है, आरएसआई लेवल देखिए ऑलमोस्ट 52 के अराउंड है। तो यानी कि एक कंसोलिडेशन फेज जो है इस टाइम हमें देखने को मिल रहा है। और ये एरिया जितना भी है, ये वाला एरिया जो है ये सारा का सारा कंसोलिडेशन का, इसमें अपसाइड मूवमेंट आ जाता है, डाउन साइड मूवमेंट आ जाता है, फिर अपसाइड आ जाता है, फिर डाउन आ जाता है। तो जब तक ब्रेकआउट नहीं होगा तब तक स्टॉक हमें ऐसे ही कंसोलिडेट होते हुए देखने को मिल जाएगा। हालांकि अपने देखिए सपोर्ट लेवल, ये सपोर्ट लेवल है और उससे ऊपर ही है अभी भी। अगर सपोर्ट लेवल देखें तो काफ़ी नीचे का है, 160 के अराउंड जो है इस कंपनी का सपोर्ट लेवल देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देखिए मैं जो चीज़ आपको बता रहा था कि दो बार बोनस ये कंपनी ऑलरेडी 2022 के अंदर इन्वेस्टर्स को दे भी चुकी है। कंपनी काफ़ी कमाल की है, लॉन्ग टर्म में होल्ड कीजिए आप, काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स आपको बना के दे सकती है। और इस कंपनी की अगर मैं बात करूँ, देखिए कंपनी का जो बिजनेस है four decades old BLS group की जो एक कंपनी देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ में इस कंपनी का जो कामकाज है वो देखिए प्रेजेंस जो है इसकी visa, passport, consular, citizen services with 62 countries and 36 government clients and provide service through 2325 offices world wide. तो ऑनलाइन वीज़ा प्रोवाइड कराना, पासपोर्ट प्रोवाइड कराना, सिटीजन सर्विसेज प्रोवाइड कराना इस कंपनी का कामकाज ये है। और अकेली एकमात्र ऐसी कंपनी है जो कि स्टॉक मार्केट में लिस्ट है, जो कि ये सारा का सारा कामकाज देखती है। और इस कंपनी अगर मैं क्यू थ्री के नंबर्स आप लोगों को दिखाऊं तो क्यू थ्री के जो नंबर्स थे काफ़ी अच्छे हमें देखने को मिले थे। यहाँ पे देखिए कि जहाँ मार्च दो हज़ार बाईस बीस में जो 7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो आज बढ़कर 66 करोड़ का हो चुका है। और ऑपरेटिंग सेल्स भी जो है वो 438 करोड़ के आसपास तक की क्वार्टर थ्री के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो कंपनी की जो परफॉर्मेंस रही है वो काफ़ी अच्छी जो है क्वार्टर थ्री के अंदर हमें देखने को मिली है। और अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं और उसके फ्री कॉल्स के जरिए इनकम अर्न करना चाहते हैं और अपने डाउट्स मेरे से पूछना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का और Whtsapp Group का लिंक मिल जाएगा, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों ही ग्रुप जो हैं फ्री ऑफ कॉस्ट हैं और इस पर आप अपने डाउट्स भी मेरे से पूछ सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएंगे। अगर इस कंपनी का जो मैं बात करूँ कि रिजर्व कितने हैं तो रिजर्व देखिए छः सौ उनतालीस करोड़ के, तिहत्तर करोड़ से बढ़कर 639 करोड़ के हैं। और कर्जा भी जो है आप देखिए सिर्फ 7 करोड़ का ही है। तो कंपनी मैं कह रहा हूँ कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं इस कंपनी के। और साथ ही साथ में अगर मैं बात करूँ कि कंपनी के प्रमोटर्स का जो स्टेक है वो भी बहुत ही शानदार हमें देखने को मिल जाता है। 74.41% जो है प्रमोटर्स का स्टेक है। दो साल के अंदर से कोई भी चेंजेस नहीं देखने को मिल रहे हैं। हालांकि एफआई ने जो है दिसंबर क्वार्टर में अच्छी खासी इंटरेस्ट यहाँ पे bls international में दिखाई है, यानी कि ऑलमोस्ट 8.20% जो है स्टेक जो है एफआई के पास है, डीआई का स्टेक एज इट इज़ है, पब्लिक का स्टेक जो है क्वार्टर थ्री के अंदर हमें डिक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। हालांकि जो स्टेक पब्लिक ने बेचा वो सारा का सारा यहाँ पे एफ आई ने उठा लिया और कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये चीज़ मैं आपको पहले भी कह रहा हूँ, लॉन्ग टर्म होल्ड कीजिए। क्वार्टर थ्री में अच्छा परफॉर्मेंस दिखाई है, जल्दी ही ये स्टॉक आपको दो दो सौ रुपये से ऊपर भी जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और अगर आपने चैनल पर पहली बार विजिट की तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें।